नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। आज का जो हमारे वीडियो का विषय है बहुत ही सुंदर है, इसलिए इस वीडियो को ध्यान से जरूर देखना। हमारे भारत देश को आयुर्वेद का खजाना कहा जाता है। हमारे भारत देश में आज भी ऐसे पेड़ पौधे हैं, वनस्पति हैं, जिसके माध्यम से मृत व्यक्ति को पुनर्जीवित किया जा सकता है, जिनके शरीर में अचेतन है, अर्थात जिनके होश नहीं आ रहे, बेहोश अवस्था जिसे हम कोमा के नाम से जानते हैं, इस प्रकार की बीमारी को भी, इस प्रकार की अवस्था को भी सुधारने में केवल जड़ी बूटी के माध्यम से पांच से दस मिनट में अचेत पड़े अवस्था को भी पुनः ठीक किया जा सकता है। तो हमारे वीडियो का मकसद है जनहित एवं जन कल्याण करना। हेल्थ गुरुजी एक यूट्यूब चैनल ही नहीं बल्कि एक छोटा सा परिवार है जिसमें आप और मैं सभी सदस्य जुड़े हुए। मैं चाहता हूं मेरे चैनल में जुड़े सभी सदस्यों को आयुर्वेद की जानकारी हो। आयुर्वेदिक दवा बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होते हैं, जो आयुर्वेदिक हमारे घरों के आसपास में पाए जाने वाले पेड़ पौधा होते हैं, इसके अंदर में अनगिनत चमत्कारिक शक्तियां होती हैं। हर प्रकार के जो पेड़ पौधा होते हैं, जड़ी बूटी हैं, वो अलग अलग प्रकार की बीमारी को ठीक करने में समर्थवान होते हैं। बस जानकारी के अभाव में, ज्ञान न होने की वजह से इनके मिलने वाले फायदा के बारे में हम अनजान रह जाते हैं। आप सभी दर्शकों को जरूर पता होगा, अलग अलग वृक्ष में, अलग अलग पेड़ पौधे में अलग अलग प्रकार की देवी शक्ति भी पाई जाती है और अलग अलग प्रकार के बीमारी को दूर करने की क्षमता भी होती है। जैसे कि एक ही दवा से अगर सभी प्रकार की बीमारी ठीक हो जाती तो दुनिया में केवल एक ही दवा बनाए जाते, एक ही दवा के अलग अलग प्रकार के फार्मूले नहीं बनाए जाते। उसी प्रकार अलग अलग जो वृक्ष होती हैं, पेड़ पौधा होती है, इसमें अलग अलग प्रकार के जो है बीमारी को ठीक करने के गुण पाए जाते हैं। तो इस वीडियो को पूरे अपने फायदे के लिए ध्यान से जरूर देखना और अगर हमारे वीडियो में बताए गए जानकारी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को subscribe जरूर करना। आज मैं आप लोगों को हमारे घरों के आसपास में पाए जाने वाले पेड़ पौधे जैसे कि Sadabahar हैं, जिसे सदा फूली के नाम से जानते हैं, और अपने में एक जो धार्मिक चैनल उसमें भी इसके बारे में बता चुका हूं। तो इसे Sadabahar के नाम से क्यों जानते हैं? इससे ब्रह्मदेव का आशीर्वाद प्राप्त है। ये जो वृक्ष देख सकते हैं हमारे वीडियो के माध्यम से, इससे ब्रह्मदेव का आशीर्वाद प्राप्त है। ये सदा सुहागिन रहेंगे, इससे महिला स्वरूप कहे गए हैं, ये सदा सुहागिन रहती हैं, इसलिए ग्रामीण इलाकों के लोग इसे सदा सुहागिन के नाम से भी जानते हैं। इसे Sadabahar इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसमें हमेशा हरियाली रहते हैं, ये कभी भी मुरझाते नहीं, इसमें हमेशा फूल लगे होते हैं। इसमें आप पानी डाले या ना डाले, लेकिन ये बिल्कुल ही हरा अवस्था में रहते हैं। इसके अंदर में बहुत ज्यादा चमत्कारिक शक्तियां पाई जाती हैं। आयुर्वेदिक शास्त्रों में तो इसे संजीवनी तक कहा गया है। अब संजीवनी क्यों बोला गया है? क्योंकि इसके अंदर में कुछ संजीवनी बूटी नमक जैसे आयुर्वेदिक एवं चमत्कारी गुण पाए गए, इसलिए इसे संजीवनी बोला जाता है। एक बात हमें जरूर बताना, आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो ये Sadabahar के जो पौधे हैं इसे आप यहाँ किस नाम से जाना जाता है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, ताकि हमें भी इसके बारे में जानकारी प्राप्त हो सकता है। आप जिस प्रांत से देख रहे हो, जिस राज्य से देख देख रहे हो, इसे आपके यहाँ दूसरे नाम से जाना जाता हो। कई जगह इसे नयन तारा के नाम से जानते हैं, Sadabahar, सदाफुल्ली या फिर अलग अलग नामों से जाना जाता है। कृपया कर हमें कमेंट में जरूर बताना इसे आपके यहाँ किस नाम से जाना जाता है। और, और अगर आप भी इसके कुछ आयुर्वेदिक प्रयोग जानते हैं, आयुर्वेदिक लाभ जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। आपके बताए गए जानकारी हमारे आने वाले वीडियो में साझा की जाएगी, जानकारी बताई जाएगी। तो जो Sadabahar नाम के ये पौधे हैं, आजकल हमारे देखना लाइफ स्टाइल इतना बहुत ज़्यादा खराब हो चुके हैं, खाना पान असंतुलित के कारण जो डायबिटीज़ हो जाती है, ब्लड प्रेशर हो जाती है, यहाँ तक कि कैंसर जैसे भयानक बीमारी हो जाती है। तो इन समस्या को दूर करने के लिए Sadabahar क्या प्रयोग कर सकते हैं। ये कई प्रकार की बीमारी को चुटकियों में समाप्त कर सकते हैं, आपको निरोग रख सकते हैं, आपके जो बुढ़ापे हैं उसे समाप्त कर सकते हैं, आप कैसा भी भयानक बीमारी से जूझ रहे उस बीमारी को ठीक कर सकते हैं। इसके पांच से सात आयुर्वेदिक एवं जबरदस्त पावरफुल परीक्षित मैं खुद प्रमाणित किए हुए चमत्कारिक प्रयोग बताऊंगा। आजकल हेल्थ चैनल में इतना ज्यादा फॉल्स वीडियो बनना शुरू हो गए, इसलिए हम हेल्थ चैनल में काम करना बंद कर चुके हैं। हम चाहते हैं आयुर्वेद की वह हर जानकारी आप सभी को पुनः प्राप्त हो, जो जानकारी हमारे आयुर्वेदिक शास्त्रों में लिखे। आजकल लोग ना एक मार्केट बना लिए, आयुर्वेदिक दवा को भी खुलेआम बेच रहे हैं। आयुर्वेदिक दवा से लोगों का विश्वास क्यों उठ रहा है? क्योंकि सही तरीके से आयुर्वेदिक दवा का आजकल उपचार नहीं किया जा रहा है, नहीं सही तरीके बनाए जा रहे हैं। आजकल मार्केटिंग आ गए हैं। पहले देखना आयुर्वेदिक दवा दो से चार ही कंपनी बनाती थी और बिल्कुल ही वह जाने माने कंपनी है जिससे जो भी बीमारी के लिए आप उनका दवा प्रयोग करते थे वह बीमारी ठीक होता था। और आज के समय में देख लेना, पैसा कमाने के जरिए भी आयुर्वेदिक दवा कंपनी वाले लोग मेडिसिन बना रहे बना रहे अपनी जगह आयुर्वेदिक दवा वाले लोग भी मार्केटिंग करना शुरू कर दी। इसलिए लोगों के जो आस्था है आयुर्वेद के प्रति, जो लोगों के विश्वास वो कम हो चुके हैं और लोग मेडिसिन दवा को अपनाना शुरू कर चुके हैं। इसलिए हमारे चैनल का मकसद है आओ और आओ अब फिर लौट चले आयुर्वेद की तरफ। हमारे चैनल का मकसद है हम अपने घरों के आसपास में पाए जाने वाले जो पेड़ पौधे हैं, आज भी इनके जानकारी अपने चैनल के माध्यम से आप सभी को फिर से बताने के प्रयास करेंगे, जिससे आपका भला हो, आपका कल्याण हो। क्योंकि दोस्तों हमारे भारत भूमि में इस प्रकार के आयुर्वेद के अमूल्य जो धरोहर है, जो ज्ञान हो, समाप्त न हो। तो जो Sadabahar नाम के पौधे हैं, ये ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने का काम करते हैं। ये ब्लड में जो इंसुलिन की मात्रा बढ़ चुकी होती है उसे कम करने का काम करते हैं। अब ये क्यों कम करता है वो भी मैं आप लोगों को बता दूं। ये क्यों कम करता है? क्योंकि इसके जो पत्ते होते हैं थोड़ा सा कड़वा होता है, कसैला होता है। और हर जो कसैला चीज होता है पेड़ पौधे में, कसैला जो जितने भी, जैसे कि आप अमरूद के छाल ही ले लीजिए, या फिर आप जो है जैसे कि बहुत से लोगों को आपने देखा होगा डायबिटीज की बीमारी ठीक करने के लिए जामुन जो होते हैं, जामुन नाम के पौधा, जो जामुन के फली होती है, इसके पाउडर पीने के लिए बोलते हैं। जामुन के जो छाल होते हैं इसे पीने के लिए बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि जो कसैला चीज होता है ये बिल्कुल ही कैसा भी डायबिटीज की बीमारी हो, ब्लड में इंसुलिन की मात्रा बढ़ चुकी है, उसे कंट्रोल करने का काम करता है। ठीक इसी प्रकार जो ये Sadabahar नाम के पौधे हैं, वीडियो को ध्यान से देखना, अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करना, ध्यान से सुनना, ये जानकारी आपको आगे चल करके काम आएंगे। इस जानकारी से किसी की शुगर लेवल बढ़ चुकी है उसे आप कंट्रोल करा सकते हैं। तो जिनके ब्लड में अगर इंसुलिन की मात्रा बढ़ चुकी है, शुगर की मात्रा बढ़ चुकी है, आप चाहते हैं वह कंट्रोल हो जाए, तो इनके पत्ते लेना है आपको, सौ ग्राम इनके पत्ते लेना है, पांच से सात काली मिर्च लेना है और एक से दो छोटी सी करी आपको अदरक के लेना है। इन तीनों चीजों को डाल करके आपको दो गिलास जो लोटे लें, दो गिलास आपको पानी लेना है लोटे में, दो गिलास लोटे में आपको पानी लेना है और ये सारे चीज़ों को डाल करके आप एक बड़े से बर्तन ले लेना और आपको अच्छी तरह से इसे औटाना है जब तक ये एक गिलास ना रह जाए। जैसे ये एक गिलास बचते हैं तो इसे छान करके आपको एक टाइम में पीना चाहिए। आप सुबह पीजिए चाहे शाम में पीजिए, तीन महीने तक लगातार पीना है। कैसा भी डायबिटीज़ की बीमारी हो, शुगर की बीमारी हो, वो जड़ से समाप्त हो जाते हैं। बस आपको विश्वास होना चाहिए और खाली पेट पीना है और आपको जो मीठे वगैरह चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना। ये आजमाया हुआ प्रयोग है। आप इसके पाउडर का भी प्रयोग कर सकते हैं। डेली का अगर आप Sadabahar के जो फूल नहीं पाएंगे, इनकी पत्तियां नहीं पाएंगे, तो एक काम करना, इनके पत्ती को धूप में सुखा लेना। धूप में सुखाने के बाद इनके पाउडर तैयार कर लेना और इनके पाउडर दो चम्मच की मात्रा में एक गिलास गुनगुने जो पानी रखेंगे उसमें डाल करके पी सकते हैं। तो इसमें भी ये लाभकारी सिद्ध हुआ है। शरीर की इम्यूनिटी बढ़ाना चाहते हो तब भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। आप में से अधिकतर लोग बोलते हैं गुरुजी हमें जो है जल्दी बुखार आ जाते हैं, गुरुजी हमारे इम्यूनिटी कम है, गुरुजी हमारी इम्यूनिटी कमजोर होने के कारण। इम्यूनिटी किसे बोल सकते हैं? रोग प्रतिरोधक क्षमता। जिनके रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होते हैं ऐसे व्यक्ति मौसम बदलने के कारण तुरंत बीमार पड़ जाते हैं। ऐसे व्यक्ति को बहुत सारी बीमारियां घेर लेती हैं। आप चाहते हैं कि सौ साल तक आपके जो है अवस्था हो जाए, आपकी आयु बढ़ जाए, आपको भी बीमारी न सताएं, आपके भी चेहरे जवान एवं स्फूर्ति दिखे, आपके शरीर में ताकत एवं जोश भरे रहें, तो एक काम करना, डेली के नहीं करना चाहते तो देखिए सभी को समय नहीं मिल पाते वो डेली की करे, लेकिन एक दिन एक दिन इसके पूरे पंचांग का आपको काढ़ा पीना है। एक दिन आप जो है समय निकाल लीजिए, जैसे कि संडे को आप जो है समय निकाल लेना, तो एक दिन इसके पूरे पंचांग का काढ़ा पीना शुरू कर दीजिए। बिल्कुल ही आपको कैसा भी आपके शरीर में बीमारी अगर आने के प्रयास करें आ नहीं पाएंगे। आपके शरीर कितना ज़्यादा ये इम्यूनिटी को बूस्ट कर देते हैं, बढ़ा देते हैं, जिससे कई प्रकार की बीमारी स्वतः ही आपसे दूर भगने लगते हैं। आपके अगर कमजोर है इम्यूनिटी, पाचन तंत्र एकदम कमजोर है, तो उनको भी ये मजबूत कर देते हैं, जल्दी से पचने लगते हैं, डाइजेस्ट होने लगते हैं। जीवन में चलिए आपकी जो समस्या है, जैसे कि बहुत से लोग बोलते हैं ना गुरुजी हमारे पाचन तंत्र में कमजोरी, गुरुजी हम मौसम बदलने के कारण हमें बीमार हो जाते हैं, और सबसे मुख्य कारण जो इम्यूनिटी की कमजोरी। तो इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए सप्ताह में एक बार इसे जरूर पीते रहे। फिर इसके पाउडर, इनकी पत्ती को सुखा करके पाउडर बना करके भी, जैसे कभी हम शुगर के बारे में बताएं कि आपको लेना एक गिलास गुनगुने पानी और दो चम्मच इसके सूखे हुए पाउडर की जो आपने चूर्ण तैयार करके रखे वो डाल करके भी पी सकती है, इसमें भी लाभकारी सिद्ध होता है। दोस्तों आप सभी दर्शकों को बताना चाहूंगा, हम सब युवाओं को फिर से आयुर्वेद की तरफ लौटना पड़ेगा, क्योंकि अगर हमारे भारत भूमि से आयुर्वेद की जानकारी समाप्त हो जाएंगे तो बाद में चल करके हमें ही काफी नुकसान होगा। हमारे भारत भूमि को आज इतना ज्यादा क्यों सहाराया जाता है, इतना ज्यादा क्यों मान सम्मान प्रतिष्ठा मिलते हैं, क्योंकि जो भारत भूमि है कहीं ना कहीं देवभूमि कहे जाते हैं। हमारे भारत भूमि में ही भगवान कृष्ण, भगवान राम जैसे अनेक महा जो दिव्य पुरुष ने जन्म लिया और ऐसे कई महात्माओं ने जन्म लिया जो कि आयुर्वेद की जानकारी को आमजन तक फिर से पहुंचाया। जैसे कि चरक मुनि ने देखा चरक संहिता, सुश्रुत संहिता, अष्टांग हृदयम जैसे अमूल्य किताब हमारे भारत भूमि में ही लिखी गई है। चलिए मैं आप लोगों को इनका तीसरा फायदा बताने के प्रयास करूंगा। तो तंत्रिका तंत्र से जुड़ी कोई भी समस्या आप उसे दूर करने के लिए, जैसे कि नर्वस सिस्टम है, जैसे कि नर्वस सिस्टम से क्या क्या आ जाते हैं, आपके सिर में दर्द होना, सिर में बेचैनी पीड़ा होना, सिर का घूमना, सिर में किसी भी प्रकार की परेशानी हो जाना, तो एक काम करना, पुदीने के पांच से सात पत्ते लेना है और इनके आपको आठ से दस पत्ते लेना है। पुदीने के पांच से सात पत्ते, इनके आठ से दस पत्ते और दो आपको काली मिर्च, इसे डाल करके आपको उबालना है। कितने पानी लेना है वो भी ध्यान से सुन लीजिए। तो आपको पानी की जो मात्रा लेना है दो गिलास। अब अच्छी तरह से आपको उबालना है जब तक आधे गिलास पानी शेष न रह जाए। इसके बाद आपको पीना, तो कैसा भी जो सिर के दर्द होते हैं, सिर में पीड़ा होती है, चक्कर चक्कर आना शुरू हो जाते हैं, वो सारे समस्या आपको दूर कर देंगे। बिल्कुल ये सारे समस्या को आपके दूर कर देंगे। आप में से अधिकतर लोग बोलते हैं गुरुजी हमारे पेटों में दर्द बना रहता तो इसके लिए क्या करें, तो इनके पत्ते लेना है। अगर पेटों में दर्द बना रहते तो अब और आपको लेना है सौ ग्राम के आसपास आपको लेना है जीरा। ध्यान से सुनिए, सौ ग्राम को आपको जीरा लेना है और आपको थोड़ी सी मात्रा में काला नमक लेना है, चुटकी भर काला नमक लेना है और इनके पांच से दस पत्ते लेना है। और आपको लेना है जो पानी की संख्या दो गिलास, दो गिलास पानी में डाल करके अच्छी तरीके से आपको उबालना है जब तक कि एक गिलास शेष न रह जाए। इसके बाद आपको पीना है। कैसा भी पेट में होने वाले दर्द हो जड़ से समाप्त हो जाते हैं। जो Sadabahar नाम के पौधा है, अगर नित्य अगर आप इनका प्रयोग करते हैं, चार से पांच पत्ती खाना शुरू कर देते हैं, तब भी आपको कई प्रकार की बीमारी से बचाए रखने का काम करते हैं। आपके हेल्थ को इतना मस्त रखेंगे कि कभी भी आप जो रोगग्रस्त नहीं होंगे। डायबिटीज की बीमारी ठीक करने के लिए, सिर दर्द में अचानक होने वाले जो समस्या से दूर करने के लिए, पेट में दर्द होते हैं, शरीर की इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए हमारे वीडियो में बताए गए उपाय को अवश्य करें। ये आपको आजीवन बीमारी से बचाएंगे, क्योंकि नाम से स्पष्ट है Sadabahar, जो व्यक्ति इनका प्रयोग करते हैं हमेशा बहार जैसा उनके शरीर में आनंद आ जाता है, स्फूर्ति आ जाता है, रोग एवं दोषों से मुक्त रहता है। इनके बारे में अगर और आपको और कुछ औषधि या फिर कोई इनका आयुर्वेदिक प्रयोग पता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और एक बात सभी दर्शकों को बताना चाहूंगा, वीडियो समाप्त करने से पहले इस वीडियो को अपने तक सीमित मत रखना। जानकारी फैलाने से, ज्ञान बढ़ाने से ज्ञान हमेशा बढ़ता है। हो सकता है आप इस वीडियो को शेयर करें तो किसी की जिंदगी को बर्बाद होने से बचा ले। कोई डायबिटीज से पीड़ित पीड़ित हो, उनको जो है काफी अगर पैसे खर्चा कर चुके, उनके जीवन बर्बाद होने के कगार में है, उनके लिए रामबाण साबित हो जाए, अच्छे अमृत जैसा साबित हो जाए। तो वीडियो को आगे जरूर शेयर करना समाज कल्याण के लिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दर्शकों। नमस्कार, जय हिंद, जय आयुर्वेद।